गाइस आज हम लोग बनाएंगे एक AI assisted to do list app जो कि टोटली एआई असिस्टेड होगी। हम लोग ओपन एआई का इसमें इस्तेमाल करेंगे अपने टास्क को कंप्लीट करने के लिए और इसको बनाने के लिए हम लोग एक TiDB Serverless नाम के डेटाबेस को यूज़ करेंगे। अब TiDB Serverless हम क्यों यूज़ कर रहे हैं मैं आप लोगों को आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले इस ऐप का एक बहुत ही खूबसूरत फ्रंट एंड हम लोग बनाएंगे और फिर वहां से चीज़ों को आगे लेकर जाएंगे। मैं इस प्रोजेक्ट में यूज़ करने वाला हूँ Next.js को ताकि एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ हम लोग आगे बढ़ पाए। Let's move on to a computer screen and let's get started. Guys अगर आप लोग एक ट्रेडिशनल डेवलपर हैं तो फिर आप लोगों ने कभी ना कभी सीक्वल का इस्तेमाल तो किया होगा। तो अगर आप लोग सीक्वल का इस्तेमाल करते हो तो वहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्केलेबिलिटी की हमको आती है कि यार जहाँ पर भी हम सीक्वल क्लस्टर अपना बना रहे हैं वहाँ पर हमको क्या स्केल करने का मौका मिलेगा आगे कि नहीं मिलेगा, ये हमारी एक बहुत बड़ी चिंता रहती है एज अ डेवलपर। TiDB इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है बहुत ही अच्छी तरह से और TiDB एक मॉडर्न सीक्वल डेटाबेस है। सबसे बढ़िया बात ये है यहाँ पर TiDB की कि आप लोग को इसका serverless वर्जन मिल जाता है और serverless वर्जन को यूज़ करने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पर यह है कि Fully-managed होता है ये। अब TiDB एक सबसे बड़ी जो खासियत है जिसकी वजह से डेटा ब्रिक्स के सीईओ ने भी इसको शाउट आउट दिया था, वो ये है कि ये स्टोरेज कंप्यूट आर्किटेक्चर पर बना हुआ है, जिसकी वजह से इसको ज़ीरो जीबी से लेके पेटाबाइट्स तक स्केल किया जा सकता है। और अगर आप लोग इसका serverless वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए प्रोसेस बहुत आसान हो जाती है। ये सारा काम आप कर सकते हो बिना शार्डिंग कॉम्प्लेक्सिटी के और फुल अप टाइम के, और ये सुपर रिलायबल होता है विद नो डाउन टाइम। ये आपके रियल टाइम एनालिटिक्स को और ट्रांजैक्शनल प्रोसेसिंग को बहुत अच्छी तरह से हैंडल करता है। विद that said हम लोग इस वीडियो में इस्तेमाल करेंगे TiDB Serverless का, और यहाँ पर हम इसका फ्री वर्जन इस्तेमाल करेंगे जिसमें पाँच जीबी आप लोगों को एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो बेसिकली पांच क्लस्टर्स आपको मिलते हैं, पर क्लस्टर पाँच जीबी यानी कि पच्चीस जीबी स्टोरेज एब्सोल्युटली फ्री, और उसके ऊपर से अगर आप लोग कुछ भी करते हो तब आपको चार्ज किया जाता है। और सबसे बड़ी खासियत इसको यूज करने की है कि एट इट्स कोर ये serverless है एकदम। ये मैसिव वर्कलोड्स को हैंडल करने के साथ साथ सुपर रिलायबल होता है, और सबसे बड़ी बात कि आप इसको स्केल डाउन कर सकते हो जीरो तक when things slow down at your end. यानी कि अगर आपके सर्वर पे कुछ भी हैंडल नहीं हो रहा है, आप डेटाबेस का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, तो आप इसको स्केल डाउन कर दो to zero. At its core ये डेटाबेस एकदम ओपन सोर्स है। तो जल्दी से computer स्क्रीन पे अब हम लोग चल के इसको स्टार्ट करते हैं और डेवलपमेंट करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैं अपनी computer स्क्रीन में आ चुका हूँ। यहाँ पर एक सबसे पहला काम मैंने किया है कि कोड प्लेग्राउंड वाले फोल्डर में मैं आ चुका हूँ, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पर मैं TiDB Serverless का इस्तेमाल कर सकता हूँ। अब आप लोग यहाँ पर जैसे ही देखोगे आप लोग को दिखेगा कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ TiDB Serverless के पेज पर। मैं यहाँ पर ट्राई फ्री पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं ट्राई फ्री पर क्लिक करूँगा यहाँ पर मुझे मिलेगा फ्री में इसको इस्तेमाल करने का मौका। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर करूँगा साइन अप विद गूगल। यहाँ पर मैं अपना ईमेल डालूंगा और यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डालूंगा, और आप यहाँ पर देख सकते हो accept TiDB क्लाउड टर्म्स मैं इसको एक्सेप्ट करूँगा पढ़ने के बाद। आप लोग इनकी प्राइवेसी पॉलिसी और सर्विस एग्रीमेंट को पढ़ लेना, तभी एक्सेप्ट करना। अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो क्लस्टर जीरो serverless, यहाँ पर मुझे ये देखने को मिल रहा है। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि चैट टू क्वेरी पर क्लिक करूँगा और ये जो चैट टू क्वेरी है यहाँ पर क्या करेगी, मेरे लिए ईजी बना देगी TiDB Serverless को इस्तेमाल करना। अब मैं यहाँ पर ओवरव्यू पे जाऊँगा, कनेक्ट पर जाऊँगा, यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, एक पासवर्ड क्रिएट करूँगा। ये कह रहा है root password has been successfully created. आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं पासवर्ड को कॉपी कर सकता हूँ। मैंने अपने पासवर्ड को कॉपी कर लिया है और मैं यहाँ पर अपने पासवर्ड को पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। In fact this is the worst way to save a password, but again मैं इस वीडियो को डेमोन्स्ट्रेशन पर्पसेस के लिए बना रहा हूँ और बिल्कुल भी आप लोग अपने पासवर्ड को ऐसे सेव मत करना। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि TiDB के Next.js वाले पेज में जाऊँगा और एक नई Next.js app बनाऊंगा। सो गाइस, जो सबसे पहला काम मैं यहाँ पर करने वाला हूँ वो है एक Next.js app को बनाना। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, Next.js app create और यहाँ पर create a Next.js app आप देख सकते हो। मैं क्या करूँगा कि Next.js app जो है उसको क्रिएट करने के लिए आ, ये जो कमांड लाइन कमांड है इसको चलाऊंगा। इनफैक्ट मैं ये लर्न स्टार्टर वाली जो ऐप है उसको नहीं लूँगा, मैं सिंपली यहाँ पर जाऊँगा, क्रिएट नेक्स्ट ऐप क्लिक करूँगा। जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं कुछ इस तरह से एक नई ऐप बना सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इस फोल्डर में आऊँगा, शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन इन टर्मिनल करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं टू do list नाम से एक ऐप बनाऊंगा। अब ये कह रहा है कि भाई साहब आपको ये इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैं टू do के नाम से एक ऐप बना रहा हूँ, TypeScript no, ESLint no, Tailwind yes, S R C no, app router yes, and I don't want to customize the import alias, default import alias ही रहने दूंगा, एट द रेट वाला जो है, ठीक है। तो ये करने के बाद आप देख सकते हो कि मैं थोड़ा सा वेट करूँगा और जैसे ये सब हो जाएगा उसके बाद मैं Tailwind CSS की सहायता से अपना फ्रंट एंड बनाऊंगा, आप देखना। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने ये कर लिया है। मैं क्या करूँगा कि इसको खोलूँगा, शिफ्ट राइट क्लिक करूँगा और ओपन पावरशेल विंडो हेयर करूँगा, ठीक है। सॉरी, ओपन विद कोड करूँगा, ओपन विद कोड आप यहाँ देख सकते हो ओपन विद कोड मैंने कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो बाय डिफॉल्ट एक ऐप डायरेक्टरी बनकर मुझे मिल गई है और ये जो पेज डॉट जे एस है ना, सबसे पहला काम मैं करूँगा इसी को ठीक करना, ठीक है। तो इसको ठीक करूँगा मैं पेज डॉट जे एस को और आप यहाँ पर देख सकते हो रिटर्न मैं करूँगा और मान लो मैं डिव रिटर्न करता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर जावास्क्रिप्ट ना करके मैं देखता हूँ जे एस एक्स लिखूँगा। तो अब मैं यहाँ पर इस तरह से डिव लिख सकता हूँ और मैं यहाँ पर हे I am good लिख दूँगा और ये रिटर्न दो बार नहीं लिखूँगा। और अब मैं यार्न डेव लिखूँगा या फिर N P M run dev लिखूँगा। अगर आप लोग एन पी एम यूज़ करें तो एन पी एम ही यूज़ करना, यार्न यूज़ कर रहे हैं तो यार्न ही यूज़ करना, ऐसा होता है, ठीक है। तो ये कर लूँगा और आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे ही मैंने ये किया लोकल होस्ट पे आपकी ऐप जो है वो दिख जाएगी और जो मैंने डिव के अंदर लिखा था वो मुझे देखने को मिलेगा जो कि हे I am good था। अब यहाँ पर मैं ग्लोबल स्टाइल्स हटा दूंगा, ग्लोबल स्टाइल्स मेरे आएंगे कुछ यहाँ पर देख रहा हूँ कहाँ पर है globals dot C S S आप देख सकते हो यहाँ पर है। तो इसको मैं हटा दूंगा globals dot C S S को, ठीक है। इनफैक्ट बस Tailwind वाला पार्ट रहने दूंगा इसमें, क्योंकि Tailwind हम यूज़ करने वाले हैं, बाकी सब हटा दूंगा। और आप देखो ये वाइट हो जाएगा पेज मेरा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। अब ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि मैं जाऊँगा tail blocks dot C C पर, और tail blocks dot C C पर जाकर मैं एक फॉर्म यहाँ पर ले आऊँगा जो कि मुझे टू do list बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पर एक बहुत ही सिंपल सा फॉर्म लेकर आऊँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा ऐड अ टू do, ठीक है। तो इस कोड को मैं कॉपी टू क्लिप बोर्ड करूँगा और इसके बाद यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर सिंपली पेस्ट कर दिया मैंने, कुछ नहीं किया। और ये करने से पहले मैं ये चीज़ चैट जीपीटी को दे सकता हूँ और बोल सकता हूँ चैट जीपीटी को कि यार मुझे इसको ठीक करके दो, ठीक है। But let's not use ChatGPT, इसको मैं खुद ही से आपको ठीक करके बताऊंगा। वी वर्ड रैप करूँगा और आपको दिखाऊंगा कि एक इनपुट टैग है तो आपको उसको इस तरह से सेल्फ क्लोजिंग बनाना होगा। जहाँ जहाँ एरर आ रहा है उसको सेल्फ क्लोजिंग बनाऊंगा और सेव करके मैं आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ पर कि ये अभी किस तरह से दिख रहा है, ठीक है। तो आप देखो ये मेरी अभी इस तरह से दिख रही है आप, ठीक है। मैं नैव बार भी लेके आऊँगा, इनफैक्ट हेडर के नाम से होता है। यहाँ पर एक बहुत ही बेसिक सा नैव बार मैं लेकर आऊँगा ताकि मुझे जो मेरा नैव बार है वो दिख जाए। सो हेडर, हेडर के नाम से होता है nav bar, header, header, header. I am searching for header block content C T A gallery header, ये रहा। एंड बहुत ही सिंपल सा हेडर मैं रखूँगा, कॉपी टू क्लिप बोर्ड करूँगा और यहाँ पर डाल दूंगा इसको, ठीक है, हेडर। और इसके बाद आप देख सकते हो कि हमारी वेबसाइट कुछ इस तरह से दिख रही है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ऐड टू do करूँगा। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ऐड टू do. तो जो टाइटल होगा पेज का सबसे पहले तो उसको मैं चेंज करूँगा। मैं यहाँ पर लेआउट डॉट जे एस में जाऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा to do X the best to do list. और इसके बाद आ, मैं क्या करूँगा कि आऊँगा पेज डॉट जे एस पे, यहाँ पर लिखूँगा होम, तो यहाँ पर होम लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ about A B O U T और that's it. मैं होम और अबाउट ही रखूँगा यहाँ पर अभी, ठीक है। और ये बटन भी हटा दूंगा यहाँ से, ये भी मुझे नहीं चाहिए। तो अभी मेरा जो ऐप है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, होम, अबाउट, और यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट है उसमें मैं लिख दूंगा ऐड अ टू do, ठीक है। तो मैं लिखूंगा ऐड अ टू do, यहाँ पर मैं लिखूंगा टू do title, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि helps you add a to do, ठीक है, कुछ इस तरह से, helps you add a to do, add your first to do now, ठीक है। तो यहाँ पर आप टेक्स्ट कुछ भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने किया टेक्स्ट वही आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं आप लोग को ये चीज़ दिखाऊंगा, आप देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो यहाँ पर आप टू do title और टू do message वो डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर विड्थ वन बाई टू वाली जो डिव है, मैं नहीं चाहता कि मैं इसको रखूँ, In fact in fact flex wrap margin two okay तो ये जो नेम वाला पार्ट है इसको मैं हटा दूँगा और जो ईमेल वाला पार्ट है उसको रहने दूँगा। इनफैक्ट मैं चाहता हूँ कि जो ईमेल वाला पार्ट है ना वो पूरी विड्थ ले ले, तो विड्थ वन बाई टू मैं इसको नहीं दूँगा, विड्थ फुल दे दूँगा, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसको विड्थ फुल दूँगा, आप देखना यहाँ पर इसने पूरी विड्थ ले ली है, ठीक है, बढ़िया। तो ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि जो नेम है उसको मैं कर दूँगा टू do title और इसको मैं कर दूँगा टू do description, ठीक है। तो टाइटल और डिस्क्रिप्शन दोनों आ गए। यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ मैसेज, ये है मैसेज और ये जो ईमेल लिखा हुआ है ना इसको टाइटल कर देता हूँ। ये टेक्स्ट हो जाएगा, type is equal to ID में आ जाएगा टाइटल, नेम में आ जाएगा टाइटल। सेम मैं इसको डी ई एस सी कर दूंगा, आई डी में आ जाएगा D E S C, name is equal to आ जाएगा D E S C, for is equal to D E S C, ठीक है, बढ़िया। तो ये करने के बाद जो बटन है इसको मैं कर दूंगा ऐड टू डू, ठीक है, कुछ इस तरह से। और ये जो डिव है इसको मैं हटाऊंगा ऑब्वियसली यहाँ से, जो एड्रेस वगैरह लिखा हुआ है I don't need it, ठीक है। तो ऐड टू डू मैं यहाँ पर करूँगा, इसके बाद मैं यहाँ पर टू डूज़ को दिखाऊंगा, तो फॉर्मेट डॉक्यूमेंट मैं करूँगा। तो जैसे ही कोई भी इंसान टू डू को ऐड करेगा, ठीक है, कोई भी इंसान टू डू को ऐड करेगा, तो मैं क्या चाहूँगा कि मेरी जो टू डू लिस्ट है वो ऐड हो जाए। तो मैं इसको एक क्लाइंट कंपोनेंट बनाऊँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा यूज़ क्लाइंट, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखूँगा import use state from React, और यहाँ पर एक स्टेट बनाऊँगा। इनफैक्ट हम दो एक्सटेंशंस इंस्टॉल करेंगे, एक तो E S seven React Redux GraphQL snippets, आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको मैं स्निपेट्स को इंस्टॉल करूँगा। और इसके बाद Tailwind CSS IntelliSense, ये दो मैंने पेज एक्सटेंशंस जो है वो इंस्टॉल करी हैं, ठीक है। इनफैक्ट मैं ये वाली जो एक्सटेंशन है वो भी इंस्टॉल कर लूँगा, ये सेवन रिएक्ट रिडक्स नौ मिलियन वाली जो एक्सटेंशन है डी एस जैनजर करके। और मैं अब लिखूंगा यूज स्टेट स्निपेट, तब आ गया यहाँ पर आप देख सकते हो टू डू आ गया और to do set to do is equal to ये आ गया। और इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इस तरह से एक ऑब्जेक्ट बना लूँगा और इस ऑब्जेक्ट में मैं क्या करूँगा, ऐड करूँगा सबसे पहले तो एक टाइटल। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा टाइप और इसकी वैल्यू इज इक्वल टू कर दूँगा, वैल्यू इज इक्वल टू कर दूँगा इसका मैं टू डू डॉट टाइटल, और यहाँ पर वैल्यू इज इक्वल टू मैं कर दूँगा टेक्स्ट एरिया में कुछ इस तरह से value is equal to to do dot D E S C. और मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ टाइटल ब्लैंक और D E S C blank, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रीलोड करूँगा, कुछ भी डालूँगा तो टाइप में नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, const on change is equal to, और मैं यहाँ पर ई लिखूँगा और मैं लिखूँगा सेट टू डूज, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक नया टू डू बनाऊँगा। मैं कहूँगा टू डूज, टू डूज, और यहाँ पर जो इसका दूसरा आर्ग्यूमेंट होगा वो होगा E dot name colon E dot value, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो मैं क्या कर रहा हूँ बेसिकली, मैं चेंज कर दे रहा हूँ टू डूज़ को सच दैट जो टू डूज़ की की वैल्यू पेयर्स हैं वो इंटैक्ट रहे, बस ये ई डॉट नेम की जो वैल्यू हो वो ई डॉट वैल्यू हो जाए। तो ये करने से क्या होगा, मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको, इसको मैं हैंडल चेंज बोलूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूँगा on change is equal to handle change. ये काम मैं करूँगा टू डू टाइटल पर, on change is equal to handle change, और यहाँ पर भी करूँगा। और अब मैं यहाँ पर टाइप अभी भी नहीं कर पा रहा हूँ, लेट्स सी व्हाट्स रॉन्ग। एक काम करते हैं, देखते हैं कोई एरर तो नहीं आ गया। एरर तो आया है, एरर तो काफ़ी आया है। तो क्लास की जगह क्लास नेम करना है, तो क्लास इज़ इक्वल टू जहाँ जहाँ था वहाँ वहाँ class name is equal to करना है, ठीक है। तो मैं रिप्लेस ऑल करूँगा और अभी मैं इसको रीलोड करूँगा तो एरर्स शुड गो, और देखता हूँ क्या क्या एरर आ रहा है। तो फॉर की जगह H T M L for करना है, स्ट्रोक विड्थ की जगह स्ट्रोक विड्थ करना है। तो मैं यहाँ पर लेकिन टाइप क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, ये एक बिलियन डॉलर क्वेश्चन है। तो मैंने लिखा handle change on change is equal to handle change, ठीक है, और यहाँ पर भी लिखा मैंने इनपुट में on change is equal to handle change, value है टू डूज डॉट टाइटल। तो ये हैंडल चेंज को रन करेगा और सेट टू डूज करेगा ई डॉट नेम, यहाँ पर ई डॉट नेम क्या है ये देखना होगा। तो अगर मैं इनपुट में आऊँ तो आप देखो इसका नेम इज इक्वल टू, इस इनपुट में name is equal to title है, तो टू डू का जो टाइटल है वो सेट होना चाहिए, बट ये नहीं हो रहा है set. Let's console dot log to dos, ठीक है। एंड अब देखते हैं क्या होता है। जैसे ही मैं इस पर टाइप कर रहा हूँ यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, todos is not defined, okay to dos करना होगा इसको। नाउ लेट्स सी, इसको रिलोड करके तो मैं कुछ भी टाइप कर रहा हूँ यहाँ पर अनडिफाइंड अनडिफाइंड आ रहा है, विच मीन्स कि मुझे यहाँ पर ई, मेरा जो ई है वो यहाँ पे पहुँच ही नहीं रहा है, यानी इवेंट पहुँच ही नहीं रहा है यहाँ पर, आप देख रहे हो। तो ई है हैंडल चेंज में पहुँच ही नहीं रहा है। तो देखता हूँ यार यहाँ पे क्यों नहीं पहुँच रहा है। तो मैं on change is equal to लिखूँगा हैंडल चेंज। इनफैक्ट मुझे पता है क्या करना पड़ेगा, on change is equal to ऐसे करना पड़ेगा, ऐसे करना पड़ेगा, ई हैंडल चेंज ई, ठीक है। अभी देखना ये हो जाएगा, अभी भी नहीं हुआ, ये रिलोड करता हूँ। तो गलती मैं ये कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पर E dot target dot name और E dot target dot value लिखना चाहिए, ठीक है। अभी सही हो जाएगा, E dot target dot name, E dot target dot value लिखने के बाद। तो ये देखो ये अभी मेरा टू do और डी एस सी सेट होना शुरू हो गया। तो मैं इसको रीलोड करूँ अगर, तो ये जो अनडिफाइंड अनडिफाइंड आ रहा था नीचे वो नहीं आ रहा है, ठीक है। इसको मैं हटाऊंगा यहाँ से। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मैं ऐड टू do पर क्लिक करूँ, मैं एक्चुअल में टू do को ऐड कर पाऊँ। तो मैं सिंपली क्या करूँगा कि जो ऐड टू do वाला बटन है मेरा, उस पर जैसे कोई क्लिक करे मैं सबमिट फंक्शन को रन करूँगा। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं लिखूँगा on click is equal to handle submit, और यहाँ पर मैं एक हैंडल सबमिट बनाऊँगा। तो यहाँ पर मैं स्पेस दे देता हूँ एक, और मैं यहाँ पर सिंपली लिखूँगा const handle submit is equal to कुछ इस तरह से, handle submit is equal to, और लिखूँगा यहाँ पर console dot log E dot target, ठीक है। मान लो मैं ये लिखता हूँ, या फिर मैं एक काम करता हूँ कि console dot log to dos लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मान लो कि जो टू डूज़ है इनको मैं सेंड करना चाहता हूँ, और इनको मैं रूट डॉट जे एस बनाकर, लेट से मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि एक रूट डॉट जे एस बनाता हूँ। जैसे मैंने पेज डॉट जे एस बनाई है, मैं वहीं पर एक रूट डॉट जे एस बनाऊँगा, ठीक है। और यहाँ पर सर्च करूँगा मैं next J S route dot J S, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि रूट डॉट जे एस से क्या होता है कि आप इस तरह के फंक्शंस को इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पर रूट डॉट जे एस में ये बना लेते हैं, ठीक है। और ये इंपोर्ट भी डालना पड़ेगा, import request from next request, ऐसे कुछ होता है, import request request from next request. एक काम करता हूँ, Next रिक्वेस्ट। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि टाइप एनोटेशंस का इस्तेमाल किया हुआ है, इसलिए मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। हम टाइप स्क्रिप्ट यूज़ नहीं कर रहे हैं, चेंज ऑल अकरेंस करूँगा, बैक स्पेस करूँगा तो देखो ये हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कि कॉन्सोल डॉट लॉग रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, कॉन्सोल डॉट लॉग रिक्वेस्ट, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरह से कर सकता हूँ, रूट डॉट जे एस जैसे ही इस्तेमाल करेंगे हम और उसमें गेट रिक्वेस्ट मारेंगे तो क्या होगा कि ये चीज़ आ जाएगी यहाँ पर। अब आप देखो यहाँ पर कि किस तरह से ए पी आई बनाना है, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो हम क्या करेंगे, जैसे कि इन्होंने यहाँ पर बनाया हुआ है app dashboard team route dot J S, मैं यहाँ पर एक ए पी आई नाम से फोल्डर बनाऊंगा, ठीक है। और ये रूट डॉट जे एस इसके अंदर डाल दूंगा मूव, और मैं क्या करूँगा कि स्लैश ए पी आई करूँगा यहाँ पर, local host slash A P I, ठीक है। और ये कह रहा है कि भाई 500 एरर आ गया, देखते हैं क्या दिक्कत आई।
बाय द वे आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप इसको एक टैब बना सकते हो कुछ इस तरह से। आप लोगों को पता है कि नहीं, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब यहाँ पर देखो no response is return from route handler okay तो ये कह रहा है कि बस रिक्वेस्ट लेके आपने छोड़ दिया, रिस्पॉन्स तो आपने रिटर्न किया ही नहीं, ठीक है। तो रिस्पॉन्स भी हम रिटर्न कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से होता है रिस्पॉन्स रिटर्न। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रिटर्न रिस्पॉन्स करके और एक रिस्पॉन्स रिटर्न कर सकते हैं कुछ इस तरह से, रिटर्न रिस्पॉन्स है, ठीक है। अगर मैं ऐसे कर दूँ और इसके बाद मैं इसको रीलोड करूँ तो अभी भी 500 आ रहा है, देखता हूँ क्या दिक्कत है। अभी क्या दिक्कत आ गई इसको, ये कह रहा है कि आपको next U R L type constructor response can not be invoked without new. Okay, तो मुझे यहाँ पर न्यू लगाना पड़ेगा, ठीक है। रिटर्न न्यू रिस्पॉन्स है और इस बार ही चल के आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर काफ़ी बढ़िया चीज़ ये लगी मुझे कि आप डायरेक्टली रिस्पॉन्स जो है वो रिटर्न कर सकते हो, जो कि बहुत ही सही बात है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर एक जेसन दे दूँ, मान लो मैं लिख दूँ ए और हे, तो क्या ये मुझे ऑब्जेक्ट देगा? नहीं। यहाँ पर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट लिख कर आ रहा है। आ, ये बेसिकली इसको डॉट जेसन कर सकता हूँ क्या मैं? रिस्पॉन्स डॉट जेसन नहीं कर सकता। तो यार जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने next response dot JSON a hey लिखा और Next रिस्पॉन्स को इस तरह से इंपोर्ट किया तो यहाँ पर ए हे लिख कर आ गया, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, CRUD Operations यहाँ पर परफॉर्म कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्रिएट, रीड, update और डिलीट ऑपरेशंस यहाँ पर डाल सकता हूँ। तो मैं बेसिकली करूँगा क्या, इसी टेम्पलेट का इस्तेमाल करके सारे काम करूँगा। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सिंपल सा काम किया है कि कॉन्सोल डॉट लॉग किया टू डूज़ को। तो जैसे ही मैं सबमिट करूँगा तो मैंने यहाँ पर कॉन्सोल डॉट लॉग कर दिया टू डूज़ को। यहाँ पर मेरी ऐप ये रही, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया भी था। मैं यहाँ पर लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड पर जाऊँगा और मान लो मैंने कुछ भी लिखा और मैं ऐड टू do करूँ तो क्या होगा, मेरे कंसोल पर मेरा टू डू जो है वो लॉग हो जाएगा। जैसे कि आप ये देख सकते हो, ये ऑब्जेक्ट है डी एस सी एस में और टाइटल है, ठीक है। तो ये मैंने कर दिया। अब मैं चाहता क्या हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि मैं लिखूँ let a is equal to fetch और यहाँ पर मैं लिखूँगा मान लो slash A P I slash route, ठीक है। In fact slash A P I लिखूँगा सिर्फ और इसको फेच करूँगा विथ सम डेटा, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखता हूँ पोस्ट रिक्वेस्ट यूजिंग फेच और जैसे ही मैं पोस्ट रिक्वेस्ट यूजिंग फेच लिखूँगा, आप यहाँ पर देखना कि कुछ इस तरह से मैं पोस्ट रिक्वेस्ट जो है वो डाल सकता हूँ। तो मुझे यहाँ पर क्या करना होगा, response is equal to fetch और इसके बाद मेथड पोस्ट करना पड़ेगा कुछ इस तरह से और कंटेंट टाइप एप्लीकेशन जेसन लगाना होगा, ठीक है। और इसके बाद मैं रिटर्न कर सकता हूँ रिस्पॉन्स डॉट जेसन। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ कॉमा लगाकर, and definitely I don't want all these comments और इतना सारा मुझे नहीं चाहिए। बस ये है कि मुझे सिंटेक्स चाहिए था जो कि मैंने ले लिया है, ठीक है। तो मैं इसको इस तरह से करूँगा और यहाँ पर हेडर्स में ये किया मैंने और फेच ए पी आई और I think I am good now ठीक है? तो मैंने यहाँ पर लिखा let a is equal to fetch a और मैं एक काम करता हूँ, इसको एक एसिंक फ़ंक्शन बनाता हूँ let is equal to await fetch बनाऊँगा और यहाँ पर let response is equal to बनाऊँगा ए डॉट जेसन ठीक है? और यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ कंसोल डॉट लॉग रिस्पॉन्स बनाऊँगा और जैसे ही यहाँ पर कोई पोस्ट रिक्वेस्ट मारेगा, मैं चाहता हूँ कि कुछ इस तरह से ये दोनों चीज़ें आए, ठीक है? ए ही आए, ठीक है? A hey this is a post request ठीक है? बहुत ही सिंपल सा मैंने यहाँ पर लिख दिया a hey this is a post request now let's see क्या होता है। रीलोड करूँगा, यहाँ पर मैंने कुछ भी लिखा ऐड टू डू किया a hey this is a post request which means कि हमारी पोस्ट रिक्वेस्ट काम कर रही है। तो जो हमारी पोस्ट रिक्वेस्ट होगी वो इस टू डू को सेव कर देगी, ठीक है? और यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट मारने के बाद मैं एक चीज़ और करूँगा कि जो मेरा टू डू है उसको मैं सेट कर दूँगा। सेट टू डूज कर दूँगा और यहाँ पर लिख दूँगा टाइटल ब्लैंक और डिस्क्रिप्शन ब्लैंक, ठीक है? तो टाइटल ब्लैंक किया, डिस्क्रिप्शन ब्लैंक किया और रिलोड किया और आप देख सकते हो खाली हो गया जैसे ही मैंने सबमिट किया इसको तो ठीक है? तो ये चीज़ करने में हम कामयाब रहे। अब हम क्या करेंगे, TiDB को यहाँ पर इंटीग्रेट करेंगे। अब TiDB को कैसे इंटीग्रेट करेंगे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि TiDB का जो हमारा Next.js वाला एग्जाम्पल है उसमें हमें डॉट एन फाइल के अंदर ये सारी चीज़ें डालनी है। तो मैं यहाँ पर अपनी जो डॉट एन फाइल है, आ, मेरी डॉट एन फाइल यहाँ पर नहीं है तो मुझे बनानी पड़ेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो gateway region dot A W S dot TiDB cloud dot com. तो जो मेरा गेटवे रीजन है वो क्या है यहाँ पर मुझे पता चलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसको मैं कॉपी कर सकता हूँ और इसको यहाँ पर पेस्ट कर सकता हूँ, व्यू वर्ड रैप, और यहाँ से मुझे सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। ये मेरा यूज़र नेम है, ठीक है। तो यहाँ ये मेरा प्रीफिक्स है एक्चुअली, तो मैं इसको कट करके यहाँ पर डालूँगा प्रीफिक्स डॉट रूट और यहाँ पर मैं ऐसे कर दूँगा इसको। पासवर्ड की जगह मैं अपना पासवर्ड डालूँगा जो कि मेरी क्लिपबोर्ड हिस्ट्री में होना चाहिए। बहुत ही स्टार्टिंग में मैंने रखा था क्लिपबोर्ड हिस्ट्री में, ये रहा, ठीक है। और यहाँ से इसको कॉपी करूँगा मैं, ये जो पूरा हमारा A W S dot TiDB cloud dot com है उसे कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। यहाँ पेस्ट कर दिया इसको and that should be about it I guess. और ये करने के साथ साथ मैंने इसको सेव कर लिया है और अभी यहाँ पर मैं import MySQL from MySQL two करूँगा और करके देखता हूँ ये। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, इसे कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद यहाँ पर अपनी रूट डॉट जे एस में पेस्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एट द टॉप इसको पेस्ट कर दूँगा और ये करने के बाद मैं इंसर्ट वाला जो कोड है उसे कॉपी करूँगा और इंसर्ट वाले कोड को कॉपी करके यहाँ पर सिंपली डालूँगा इंसर्ट का कोड, ठीक है। तो यहाँ पर राइट क्लिक करके फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करूँगा और ये क्वेरी को मैं डेफिनेटली चेंज करूँगा, but I just want to see कि सब कुछ चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने रिटर्न किया pool await pool dot query और मैं देखना चाहता हूँ सब कुछ ठीक है कि नहीं। तो मैंने यहाँ पर क्या किया कि अपना सर्वर रीस्टार्ट कर लिया। This is important because environment variables load नहीं होंगे अगर आप लोगों ने अपने सर्वर को रीस्टार्ट नहीं किया तो, ठीक है। अब मैं यहाँ पर वापस आऊँगा टू डू एक्स में, यहाँ पर लिखूँगा वन, यहाँ पर लिखूँगा वन, यहाँ पर लिखूँगा one one, add to do करूँगा एंड यहाँ पर आगे आ रहा है, ठीक है ना। माई सीक्वल टू को रिजॉल्व नहीं किया जा सकता। अब देखता हूँ मैं यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, माई सीक्वल टू कहाँ से लेके आना है मुझे। तो मैं यहाँ पर आऊँगा इस रिपो पे, I guess इनके पैकेज डॉट जेसन में होगी my SQL two if I am not wrong, और मुझे उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इनकी माई सीक्वल टू है ऑलरेडी। तो मैं एक काम करूँगा, N P M I my SQL two करूँगा और मेरी भी माई सीक्वल टू जो है वो इंस्टॉल हो जाएगी। दोबारा से सर्वर को स्टार्ट करूँगा एंड लेट्स सी कि अभी क्या होता है। तो मैं यहाँ पर कुछ कुछ लिखूँगा C V B, C B V, और यहाँ पर ये कह रहा है five hundred internal server unexpected end of JSON input. Okay, let's see what's wrong. अब यहाँ पर क्या हुआ कि create pool is not defined. Okay, तो यहाँ पर ये कह रहा है create pool is not defined. तो pool is equal to create pool किया गया, यहाँ पर my SQL dot create pool, pool is equal to create pool. Okay, तो अब यहाँ पर यूआई में मैं कुछ चेंजेस करना चाहता हूँ, जैसे कि for is equal to S की चेंज वाला अकरेंसेस करके मैं इसको करना चाहता हूँ H T M L for. फिर इसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ कि आ, जो स्ट्रोक है उसको मैं करना चाहता हूँ स्ट्रोक लाइन कैप को मैं करना चाहता हूँ stroke line cap, change all occurrences करूँगा और यहाँ पर इसको कैपिटल एल बना दूंगा। Same for stroke line join, change all occurrences और यहाँ पर capital L. Same for stroke width also, ठीक है। एंड that should do. अब मैं इसको सबमिट करूँगा तो यहाँ पर दोबारा से एरर आ रहा है और अब देखता हूँ क्या एरर आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आया, मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा और देखूँगा क्या एरर आ रहा है। तो ये कह रहा है कि you have tried to call dot then और invoke await on the result of the query that is not a promise which is a programming error. Okay, तो देखता हूँ यहाँ पर कि मैंने कहाँ अवेट कर दिया है। तो ये कह रहा है कि भाई आपने आपका ये जो पूल है, ओके, तो let's do it await connect, और मैं देखता हूँ क्या कनेक्ट एक एसिंक फंक्शन है। नहीं, अवेट कनेक्ट एक एसिंक फंक्शन नहीं है।
तो लेट्स सी कि यहाँ पर क्या होता है। तो मैं एक काम करता हूँ कि instead of doing all this मैं इसे कट करता हूँ और मैं कहूँगा let pool is equal to, मैं यहाँ पर कहूँगा let pool is equal to MySQL dot create pool, ठीक है। और ये पूल मुझे मिल गया। अब ये कनेक्ट वगैरह मैं ये सब नहीं कर रहा हूँ और ये सब भी मैं नहीं कर रहा हूँ, मैंने पूल मुझे मिल चुका है। और अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अवेट भी नहीं करूँगा, हाँ वेट कर सकता हूँ इसको मैं, अवेट पूल डॉट क्वेरी और इंसर्ट इनटू प्लेयर्स ये, ठीक है। और यहाँ पर पूल जो है मेरा एक ग्लोबल वेरिएबल है। नाउ लेट्स सी कि क्या होता है। इसको रीलोड करूँगा, कुछ मैंने डाला टाइटल, कुछ डाला डिस्क्रिप्शन और यहाँ पर दोबारा से error, and now let's see what the error is. और यहाँ पर सेम एरर है, you have tried to call dot then और इन्वोक्ड अवेट। सो गाइस मैंने इस चीज़ को डीबग करने के लिए क्या किया कि एक नई फाइल बनाई जो कि मैंने यहाँ पर दिस डॉट जे एस के नाम से बनाई। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं अगर यहाँ पर वैल्यूज़ में लिखता हूँ, मान लो हैरी, मान लो मैं लिखता हूँ यहाँ पर 45 और 122, ठीक है। और इसके बाद मैं इसको रन करता हूँ और मैंने बेसिकली क्या किया, नोड जे एस का इस्तेमाल किया इसको रन करने के लिए। मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ और मैंने यहाँ पर node this dot J S जैसे ही लिखा, आप यहाँ पर देखो जैसे ही मैं इस डेटाबेस को यहाँ पर रीलोड करूँगा, चैट टू क्वेरी में आकर आपको यहाँ पर शो हंड्रेड रिकॉर्ड्स करूँगा तो दिखेगा कि ये वैल्यू यहाँ पर आ गई है। तो आप देखो 45 और 122 यहाँ पर आ गया है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको मैं वार कैर बनाऊँ, ठीक है। तो वार कैर मैं इसको कैसे बना सकता हूँ, डॉक्यूमेंटेशन में देखकर, ठीक है। तो यहाँ पर स्कीमा डिज़ाइन ओवरव्यू में मैं आऊँगा और यहाँ पर आप देखो कि किस तरह से स्कीमा बनाना होता है ये यहाँ पर बताया हुआ है। तो मुझे यहाँ पर भी बहुत सिंपल सा काम करना है और वो ये है कि इंट की जगह पर मुझे वार कैर यूज़ करना है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं देखता हूँ वार कैर कहाँ पर है। लेट्स सी कि मुझे वार कैर कहीं पर मिल जाए। ओके, तो मैं इस तरह से करूँगा वार कैर हंड्रेड, ठीक है। तो इंट की जगह वार कैर हंड्रेड, यहाँ पर भी वार कैर हंड्रेड, यहाँ पर भी वार कैर हंड्रेड, और इसका नाम मैं टू डूज टू रख देता हूँ, ठीक है। इसका नाम टू डूज टू रख देता हूँ। और यहाँ पर वैल्यूज़ में मैं क्या करूँगा, एक तो लिख दूंगा हैरी, और मुझे इसको लिखना पड़ेगा डबल कोट्स में क्योंकि सिंगल कोट्स में ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ। तो मैं इसको कुछ इस तरह से लिखूंगा डबल कोट्स में, ठीक है। और इसको भी मैं डबल कोट्स में लिख देता हूँ एस डी एफ एफ और ये, ठीक है। तो मैं इसको जैसे ही रन करूँगा, आप लोग यहाँ पर देखना कि जो मेरा डेटाबेस है उसके अंदर ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इसको मैं रिफ़्रेश कर सकता हूँ, मैं इसको यहाँ से दोबारा से इस पेज को इनफैक्ट रीलोड करता हूँ क्योंकि इस बार टू डूज टू नाम से एक और टेबल बनी होगी, आई होप बनी होगी, एंड यस बनी है। शो हंड्रेड रिकॉर्ड्स करूँगा इस टेबल के, तो आप देखो यहाँ पर एम्प्टी सेट दिखा रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब डेटा इंसर्ट हमारा नहीं हो पाया। क्या मैंने टू डूज में डेटा इंसर्ट कर दिया? यस, ये मेरी मिस्टेक है, मुझे यहाँ पर टू डूज टू करना पड़ेगा। और टू डूज टू करने के बाद अब मैं अब मैं करूँगा यहाँ पर अगर show hundred records, in fact उससे भी पहले मुझे इसको चलाना पड़ेगा ताकि डेटा इंसर्ट हो जाए। और अब मैं करूँगा यहाँ पर शो हंड्रेड रिकॉर्ड्स, तो टू डूज टू में डेटा इंसर्ट होगा।
जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में वन टू टू, टाइटल में ये, ठीक है। और भी आप लोग बहुत सारा डेटा इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग देख लेना कि अगर आप चाहते हो कि और आपके वैल्यूज़ आए इसमें, तो वो भी आप बहुत ही ईजीली डाल सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल सी यहाँ पर क्वेरी थी। अब मैं सिंपली क्या करूँगा कि ये वाली क्वेरी का इस्तेमाल करके इन टू डूज़ को डिस्प्ले कराऊंगा। Select start test dot to dos to limit hundred, ठीक है, यानी कि सौ टू डूज़ हम एक बार में फेच करके शो कराएंगे, ठीक है। और मैं रूट डॉट जे एस में आऊँगा, बट उससे भी पहले मैं एक काम करता हूँ, रूट डॉट जे एस को थोड़ा ठीक कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, एक ग्लोबल पूल बनाया, ठीक है। मैं यहाँ से कॉपी करूँगा इसको, यहाँ पर ऑलरेडी मैंने ग्लोबल पूल बना रखा है। अपने इस कनेक्ट मेथड को मैं हटाऊंगा, गेट पूल को हटाऊंगा, and instead of connect and get pool मैं ये फंक्शन इस्तेमाल करूंगा। आप देख सकते हो यहाँ पर uh, एक कनेक्ट फंक्शन है, एक गेट पूल फंक्शन है। और उसके बाद जैसे ही मुझे यहाँ पर अपनी क्वेरी को चलाना होगा, मैं यहाँ पर ये कोड चलाऊंगा। आप देख सकते हो यहाँ पर कॉपी करूँगा इस कोड को और आप लोग देखना कि pool is equal to await get pool, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही पोस्ट रिक्वेस्ट मुझे मारनी होगी, pool is equal to await get pool करूँगा और उसके बाद ये सारी चीज़ें करूँगा मैं, ठीक है। तो एक काम करता हूँ, इसको फ्रेशली लिखता हूँ। तो मैंने लिखा pool is equal to await get pool और यहाँ पर पूल डॉट क्वेरी एक टेबल बनाई जाएगी। अगर वो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है तो नहीं बनेगी, वरना बन जाएगी, ठीक है। तो मैंने वारकैर हंड्रेड करके एक नई टेबल बना ली है। इसके बाद मैं यहाँ पर R S H is equal to कुछ ऐसे कर सकता हूँ और पूल डॉट क्वेरी करके मैं इंसर्ट कर सकता हूँ टू डूज टू में, ठीक है। एंड लेट्स सी कि अब ये चीज़ काम कर रही है कि नहीं कर रही है, Next.js से इंटीग्रेट हो गया, क्या आर एस एच प्रिंट हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। और अगर हो रहा है तो किस तरह से मैं उसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो मैं एक चीज़ करता हूँ अभी यहाँ पर कि अपने टू डू एक्स को रीलोड करता हूँ और मान लो मैं टी वाई टी वाई लिखता हूँ, T Y for thank you, और यहाँ पर आ गया एक एरर, ठीक है। देखता हूँ क्या एरर है वो। वो एरर कह रहा है object is not iterable, let's stop it and let's restart the server. और देखता हूँ यहाँ पर ये मिस्टेक uh, मैंने क्या करी है जो ये हो रहा है। तो मैंने अवेट गेट पूल किया, console dot log R S H किया। इनफैक्ट मैंने ये चलाया नहीं, which is a big mistake, नहीं ऊपर चला रखा है ऑलरेडी। ये करने के बाद ये इंसर्ट होना चाहिए। लेट्स सी व्हाट्स रॉन्ग। तो मैं रीलोड करता हूँ, मैं रीलोड करूँगा। क्या मैंने सर्वर स्टॉप कर दिया? देखता हूँ। सर्वर मेरा स्टॉप्ड है, N P M run dev, and जैसे ही मेरा सर्वर स्टार्ट हो जाएगा मैं कुछ ना कुछ इंसर्ट करूँगा डेटाबेस में बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ क्या प्रॉब्लम आ रही है। कह रहा है मॉड्यूल इज ओके. तो मैंने एक मिस्टेक यहाँ पर की हुई है, मिस्टेक नहीं है, मैंने actually type is equal to module किया था ताकि मैं इस स्क्रिप्ट को रन कर पाऊँ। uh, अभी मैंने वो हटा दिया है, ठीक है। तो जब भी आप स्टैंड अलोन स्क्रिप्ट रन करना चाहते हैं तो type is equal to module आपको करना पड़ता है। But I think we are good now. अभी मैं इसको रीलोड करूँगा और यहाँ पर टी वाई टी वाई लिखूँगा, T Y T Y at to do, and again हमको एक एरर देखने को मिलता है। और वो एरर क्या होता है, object is not iterable, R S C.
ओके, तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर instead of doing R S H मैं कुछ इस तरह से console log R S H करता हूँ। And this time there is no error, ठीक है। और इस बार क्या होगा कि आर एस एच में जो जो चीज़ें हैं वो मुझे प्रिंट होकर मिलेंगी, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये आर एस एच के अंदर जो जो चीज़ें थी वो आ गई हैं, मुझे पूरा ये जो ऑब्जेक्ट है वो प्रिंट होकर मिल गया है। और मैं कंसोल डॉट लॉग रिक्वेस्ट नहीं डालूंगा, इंस्टेड मैं ए में क्या करूँगा कि आर एस एच को डाल दूंगा। तो मैं इसमें आर एस एच को डाल दूंगा और देखता हूँ यहाँ पर क्या होता है। तो ए में आर एस एच मैंने डाला और आर एस एच में आप देख सकते हो यहाँ पर कि कुछ कुछ डालता हूँ एक्चुअली। मान लो मैं ये डालता हूँ, ऐड टू do करता हूँ और आप देखो यहाँ पर ये कितना फास्ट इसने सब कुछ इंसर्ट कर दिया, आप देख सकते हो। सीक्वल है, क्वेरी टाइम आउट है, काफ़ी चीज़ें इसके अंदर है। इवेंट्स के अंदर आपको और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। क्वेरी ऑप्शंस के अंदर आप लोग को बहुत चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। फिर काफ़ी सही है मतलब यार ये आप इसमें देखो कि आपका डेटा यहाँ पर आ गया होगा। तो मैं अगर शो हंड्रेड रिकॉर्ड्स करूँ तो यहाँ पर इस बार आपको बहुत सारे रिकॉर्ड्स देखने को मिलेंगे। कह रहा है कि please check if SQL syntax is correct near dot to dos limit hundred. Okay, तो टेस्ट डॉट टू डूज मुझे यहाँ करना होगा, टू डूज टू में, टू डूज टू में करना होगा एक्चुअली मुझे। और यहाँ पर देखो बहुत सारा डेटा जो है वो आया हुआ है। uh, मैं यहाँ पर पता है क्या करूँगा, मैं जो मेरी रिक्वेस्ट है उसके अंदर से मैं लेकर आऊँगा डेटा को। तो वो मैं कैसे करूँगा आपको दिखाता हूँ। तो अगर मैं आपको रूट डॉट जे एस के अंदर लेकर जाऊँ, Next J S route dot J S, तब आप देखना कि रिक्वेस्ट में से आप किस तरह से पार्स कर सकते हो। रिक्वेस्ट डॉट जेसन कर सकते हो शायद आप, ठीक है। मैं देखता हूँ बॉडी इज इक्वल टू, मैं काम करता हूँ यहाँ पर लिखूंगा let body is equal to await request dot JSON, if I am not wrong ऐसे ही करना होगा। Let's see, let's see, let's see. सारे कंसोल लॉग्स हटा दूंगा ताकि मैं डिस्टर्ब ना हूँ। आर एस एच भी हटा दूंगा और नीचे भी मैंने कुछ कुछ लिखा था वो भी हटा दूंगा सारा, ठीक है। अभी देखता हूँ कि क्या होता है। तो जैसे ही मैं यहाँ पर मान लो डी डी और डी लिखूंगा, ऐड टू do करूँगा तो एक एरर आया, देखता हूँ क्या एरर है ये। ओके, तो ये कह रहा है unexpected end of JSON input, JSON dot parse. Okay, तो instead of doing JSON I think I should do request dot body, request dot body, नहीं, request dot body is not a function. तो एक्चुअल में यहाँ पर हमें करना क्या होता है कि बॉडी में जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई करके टू डूज को भेजना होता है, जो कि मैंने अभी किया। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंसोल डॉट लॉग डेटा करने से मेरा जो डेटा है वो यहाँ पर आ रहा है title dot D E S C. अब मुझे क्या करना है कि डेटा डॉट टाइटल और data dot D E S C को यहाँ पर लेकर आना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि वैल्यूज़ में सबसे पहले तो लिखूँगा डेटा डॉट, मैं यहाँ पर लिखूँगा डेटा डॉट, एक, एक, एक तरीका होता है इसको करने का, मैं आपको दिखाता हूँ क्या। यहाँ लगा दो आप क्वेश्चन मार्क, यहाँ लगा दो क्वेश्चन मार्क, ठीक है।
और इसके बाद यहाँ पर एज सेकेंड आर्ग्यूमेंट आप दे दो यहाँ पर कुछ इस तरह से डेटा डॉट टाइटल और data dot D E S C, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, रीलोड करके यहाँ पर लिखूँगा हे और मैं लिखूँगा how are you, और टू do को मैं ऐड करूँगा तो आप देखना यहाँ पर कि मेरे डेटाबेस में हे और how are you add हो जाएगा। इसको रीलोड कर लेता हूँ और शो हंड्रेड रिकॉर्ड्स करता हूँ और यहाँ देखो हे how are you जो है वो आ गया, ठीक है। तो हमने इंसर्ट करना तो देख लिया कि किस तरह से एक टू do को इंसर्ट करना है। तो इस तरह से हम इंसर्ट कर सकते हैं टू do को, और अपने टू डूज़ को फेच करने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर गेट रिक्वेस्ट के अंदर डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा कि ये क्वेरी का इस्तेमाल करूँगा, मैं my query is equal to लिख दूंगा कुछ इस तरह से, ही मेरी क्वेरी है, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, ये मैं हटाता हूँ अभी के लिए जो फालतू कंसोल लॉग्स हैं, और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, इसे कॉपी करूँगा और इसको ऐसे कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पर console dot log R S H कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूल डॉट क्वेरी क्वेरी हो जाएगा, यहाँ पर जो मेरी क्वेरी है माई क्वेरी, ठीक है। देखता हूँ यहाँ पर क्या होता है, और R S H is equal to, एक मिनट ही मैंने क्या किया, पूल डॉट क्वेरी क्वेरी यहाँ पर करूँगा मैं, क्रिएट टेबल करने की ज़रूरत नहीं है मुझे, ठीक है। और आर एस एच को मैं कंसोल लॉग कर दूंगा। Let's see क्या होता है, इसको रीलोड करूँगा मैं, और जैसे मैं इसको रीलोड करूँगा, इनफैक्ट मैंने इसको रन ही नहीं किया है, ठीक है। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, local host slash A P I, ठीक है, गेट रिक्वेस्ट मारी मैंने, और यहाँ पर ए हे आया ही नहीं। Let's see what's wrong यार, let's see what's wrong. M query is not defined, okay, M query is not defined, okay, let let M query is equal to, ठीक है, let's go. अभी भी दिक्कत है इसको, क्या दिक्कत है भाई, अब अब query is not defined, okay okay, तो let query is equal to ये हो जाएगा। यहाँ पर भी मैं लेट पूल कर देता हूँ, कहीं ये ना चले, ठीक है। तो ये एम क्वेरी माई क्वेरी कर दूंगा इसको मैं, ए हे आ रहा है, लेकिन मुझे ए हे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए ए आर एस एच, ठीक है। Let's go, let's go, let's see क्या होता है। ओके, तो यहाँ पर क्वेरी का रिजल्ट नहीं आया, ठीक है, विच इज़ क्वाइट स्ट्रेंज। मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है। सीक्वल ये है, सब कुछ सही सही है। मैंने R S H is equal to pool dot query query किया। इनफैक्ट मैं काम करता हूँ कि इंसर्ट क्वेरी डेटा पे आता हूँ और मैं कुछ इस तरह से कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर रोज़ ज़ीरो कर दूंगा ऐसे, ठीक है। Following query returns a single player record by I D, ठीक है। तो मैं इंस्टेड ऑफ डूइंग this मैं सेलेक्ट ये फ्रॉम ये ऐसे कर दूंगा पूल डॉट क्वेरी और देखते हैं यहाँ पर क्या दिक्कत है। सो गाइस थोड़ा बहुत स्ट्रगल के बाद मैंने यहाँ पर क्या किया कि मैं चला गया सीधा यहाँ पर इस डॉक्यूमेंटेशन में, जो कि माई सीक्वल टू के पैकेज की डॉक्यूमेंटेशन है। और यहाँ पर मैंने क्या किया कॉन डॉट क्वेरी वाला ये जो था ऑप्शन ये चूज़ किया, इसको रैप किया एक प्रॉमिस के अंदर। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने इसको एक प्रॉमिस के अंदर रैप किया हुआ है। कहाँ गया मेरा रूट डॉट जे एस मैंने यहाँ पर क्या किया है कि इसको किया है await new promise resolve reject और यहाँ पर जैसे ही ये इस कॉल बैक के अंदर जाता है, इसको मैंने रिजॉल्व कर दिया। जिससे कि प्रीटी मच होता क्या है कि आपको रोज़ के अंदर ये वैल्यूज़ मिल जाती हैं। और फिर मैंने नेक्स्ट रिस्पॉन्स डॉट जेसन में मैं एक काम करूँगा रोज़ लिख कर कुछ इस तरह से रोज़ को रिटर्न करूँगा तो ये सारी रोज़ आ जाएँगी, ठीक है? तो यहाँ पे बी करके आ रहा है, अभी यहाँ पर रोज़ में सारी रोज़ आ गई, ठीक है? तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो एरे ऑफ़ एरेज प्राप्त कर सकते हो रोज़ के अंदर, ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे, इस एरे ऑफ़ एरे को इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। तो मैं क्या करूँगा कि एक यूज़ इफ़ेक्ट लगाऊँगा यहाँ पर तो मैं यहाँ पर लिखूँगा यूज़ इफ़ेक्ट स्निपेट और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि यूज़ इफ़ेक्ट के अंदर लिखूँगा let a is equal to fetch और यहाँ पर मैं लिखूँगा स्लैश ए पी आई और मैं लिखूँगा let b is equal to await a dot JSON console dot log हो जाएगा यहाँ पर बी और यहाँ पर भी लिखूँगा मैं अवेट और इस पूरे को मैं रैप कर दूँगा एक एसिंक फ़ंक्शन में जिसका नाम होगा गेट डेटा ठीक है? तो मैं लिखूँगा const get data is equal to एक एरो फ़ंक्शन जो कि एक एसिंक एरो फ़ंक्शन होगा। मैं यहाँ पर लिख दूँगा एसिंक एसिंक और ये सब मैं डाल दूँगा इसके अंदर, ठीक है? और यहाँ पर मैं गेट डेटा को कॉल कर दूँगा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो मेरे टू डूज़ होंगे करंट टू डूज़ मैं यहाँ पर यूज़ स्टेट स्निपेट कर दूँगा यूज़ स्टेट स्निपेट और मैं यहाँ पर लिख दूँगा current to dos is equal to ये पहले ब्लैंक हुआ करते थे, फिर मैं क्या करूँगा लिखूँगा सेट करंट टू डूज और मैं लिखूँगा simply b dot to dos b dot in fact rows ठीक है, ऐसे कर दूँगा बी डॉट रोज़ तो ये एरे ऑफ़ एरे हो जाएँगे। और यहाँ पर मैं बी डॉट रोज़ को ही कॉन्सोल लॉक करूँगा ना let's see what happens यार। रीलोड किया लेट्स सी कि यहाँ पर आ भी रहे हैं टू डूज मेरे की नहीं आ रहे। और यहाँ पर ये कह रहा है use effect is not defined okay तो मैंने यहाँ पर यूज़ स्टेट के साथ साथ यूज़ इफ़ेक्ट को भी इंपोर्ट करना चाहिए था। एंड आप लोग यहाँ पर देखो कि ये एरे ऑफ़ एरेज यहाँ पर आ गए ठीक है? तो ज़ीरो में दो वैल्यूज़ हैं वन में टू दो, दो वैल्यूज़ हैं एंड सो ऑन ठीक है? तो मैं सिंपली क्या करूँगा जो करंट टू डूज़ है मेरे उनको मैप करूँगा। तो मैं सिंपली सेक्शन के बाद एक और सेक्शन लगाऊँगा एक एच वन लगाऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा योर टू डूज़ और यहाँ पर मैं क्या करूँगा इस्तेमाल करूँगा एक लेट से पैराग्राफ का मैं यहाँ पर लिखूँगा टू डू ठीक है? और देखता हूँ यहाँ पर ये कैसे दिख रहे हैं अभी। यहाँ पर ये नीचे चलेगा एक्चुअली तो मुझे क्या करना चाहिए सेक्शन को एक डिव बना देना चाहिए। मैं काम करता हूँ यहाँ पर कंट्रोल एक्स करूँगा और ये सेक्शन है, ये डिव है, ठीक है, div is equal to okay. तो मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ, you know what, मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ डिव डॉट कंटेनर और इसके अंदर इस पूरे सेक्शन को मैं रैप कर सकता हूँ। और ये सेंटर में आ जाना चाहिए था, आया क्यों नहीं? कंटेनर के साथ साथ मैंने मार्जिन भी देनी चाहिए शायद, तो मैं वो भी दे देता हूँ, ठीक है। कहाँ गए तुम? कंटेनर सेक्शन डिव कंटेनर, ये मैं सारी जो क्लासेस हैं एज it is they दूंगा इस वाले कंटेनर को, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो सेंटर हो चुका है, your to dos आ गया है यहाँ पर। और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा, your to dos में टू do title लिखूँगा पैराग्राफ में और इसी के साथ साथ टू do description लिखूँगा। तो मैं सिंपली एक काम करता हूँ यहाँ पर अभी मैं लिखता हूँ to dos dot map, current to dos dot map, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ आइटम, और मैं यहाँ पर लिखूँगा रिटर्न करो एक पैराग्राफ, ठीक है। और यहाँ पर लिख दो आइटम डॉट टाइटल और यहाँ पर लिख दो आइटम डॉट डी ई एस सी, ठीक है। Let's see क्या होता है। तो ये कुछ भी नहीं आया, आइटम टाइटल नहीं, मुझे आइटम ज़ीरो करना चाहिए था इसको, आइटम ज़ीरो और आइटम वन। आइटम ज़ीरो करने से आया क्या? हाँ आ गया। और यहाँ पर आइटम वन, ठीक है। तो यहाँ पर जो टाइटल्स हैं वो सब आ जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये सारे टाइटल्स आ गए। मैं एक काम करना चाहूँगा, यहाँ पर मैं क्लासेस ऐड करना चाहूँगा, एक तो टेक्स्ट टू एक्सेल और उसी के साथ साथ बोल्ड करना चाहूँगा इसको मैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको text font bold, your to dos, add a to do, बढ़िया। और यहाँ पर ये सारे टू डूज आपके आ गए, हे how are you, और ये ठीक है। अब ये स्पेसिंग नीचे आ रही है इसमें, अगर आप चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं, बट मैं इसको अभी के लिए नहीं हटा रहा हूँ। मैं एक काम करूँगा, इसमें डालूंगा एम वाई फाइव और वाई में फाइव देने के बाद आप देखो आपके सारे टू डूज़ यहाँ पर आ गए, ठीक है। तो ये आपका पहला टू do, ये आपका दूसरा टू do, ये आपका तीसरा टू do, और आप इसको अच्छे से स्ट्रक्चर करोगे तो ये और अच्छा दिखेगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक और सेक्शन बनाऊंगा, इनफैक्ट एक डिव बनाऊंगा, फॉर्मेट डॉक्यूमेंट इसको करता हूँ सबसे पहले, और इस डिव के अंदर मैं क्या करूँगा, ओपन ए आई की जो हेल्प है वो मैं डालूंगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा हेल्प फ्रॉम ओपन ए आई। तो हम क्या करेंगे कि जो भी हमारा करंट टू do है उससे रिलेटेड हम हेल्प लेकर आएंगे ओपन ए आई से। अगर हमें हेल्प चाहिए ओपन ए आई से कि यार इस टू do को कंप्लीट करने के लिए मुझे क्या क्या आइटम्स चाहिए हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हेल्प फ्रॉम ओपन ए आई में यहाँ पर आ जाएगा ये, ठीक है, इस पैराग्राफ के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर this to do can be, मान लो यहाँ पर ओपन ए आई ने कुछ लिख दिया, आप देख सकते हो यहाँ पर हेल्प फ्रॉम ओपन ए आई में ओपन ए आई की हेल्प आ जाएगी। एक चीज़ करना चाहूँगा, you know what, हम्म, थोड़ा सा इसको ठीक बनाने के लिए आ, मैं यहाँ पर नहीं, लेबल नहीं, एक्चुअली ये जो हेडिंग है हमारी इनको कंसिस्टेंट बनाऊंगा। वो कैसे बनाऊंगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो ऐसे करूँगा मैं ऐड ए टू डू, इसको यहाँ पेस्ट करूँगा, इसको यहाँ पेस्ट करूँगा। अभी देखता हूँ कैसा रहता है सब कुछ। तो ये थोड़ा सा कंसिस्टेंट हो गया, आप देख सकते हो add a to do, your to dos, help from OpenAI. यहाँ पर जो पी वाई ट्वेंटी फोर लिखा हुआ है ना, मैं थोड़ा सा इसको चेंज करूँगा। तो जो पी वाई ट्वेंटी फोर है उसको मैं चेंज ऑल अकरेंसेस करूँगा और इसको मैं पी वाई ट्वेल्व कर दूंगा। एंड मैं देखना चाहूँगा कि क्या हुआ। हाँ, पी वाई ट्वेल्व थोड़ा बेटर लग रहा है मुझे। तो यहाँ पर आप एक टू डू ऐड कर सकते हो, ये आपके टू डूज आएंगे यहाँ पर सारे। यहाँ पर जो ओपन ए आई की हेल्प है वो आएगी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, open A I N P M लिखूँगा, ठीक है। और एन पी एम का जो ओपन ए आई का पैकेज है ना वो यहाँ पर आ जाएगा, आपको दिखाता हूँ मैं। तो आप देखो यहाँ पर N P M install minus minus save open A I, यहाँ पर आप कुछ इस तरह से कर सकते हो। और मैं जल्दी से क्या करूँगा कि ओपन ए आई का जो पैकेज है उसको मैं इंस्टॉल करूँगा और उसी के साथ साथ ओपन ए आई की जो हेल्प है उसके लिए एक ए पी आई बनाऊँगा, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा, जो मेरी ए पी आई थी, instead of using this A P I मैं मे बी एक दूसरी ए पी आई बनाऊँगा, ठीक है। तो उस ए पी आई का नाम मैं रखने वाला हूँ, उस ए पी आई का नाम मैं रख देता हूँ लेट अस से ओपन ओपन रख देता हूँ और रूट डॉट जे एस, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, ओपन ए आई से ओपन ए आई को इंपोर्ट किया। यहाँ मैं अपनी ए पी आई की डाल दूंगा और अपनी ए पी आई की को डालने के बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगा, रोल यूज़र हो जाएगा, कंटेंट हो जाएगा help me finish this to do, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, प्लस कर दूंगा रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है। क्या करूँगा, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इस रूट को सबसे पहले तो मैं एक जो गेट रिक्वेस्ट होती है हमारी, इनफैक्ट मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर जो पोस्ट रिक्वेस्ट है उसकी सहायता लूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा लेट अस से मैंने ये लिखा, ठीक है। और ये रहा मेरा, और मैं लिखूँगा यहाँ पर const body is equal to request dot JSON, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से मैंने यहाँ पर लिखा था, ठीक है। Const data is equal to await request dot JSON. तो मैं एक काम करता हूँ, यही फॉलो करता हूँ बिल्कुल, ठीक है, ताकि अवेट करके मैं ये रिक्वेस्ट डॉट जेसन ले आऊँ। और इसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो ये मेन फंक्शन है इसको टू डू दूंगा, ठीक है, और मैं लिखूँगा टू डू यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर मैं रिटर्न कर दूंगा चैट कंप्लीशन डॉट चॉइसेस को, ठीक है। और यहाँ पर मेन फंक्शन को मैं रन करूँगा यहाँ पर, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा डेटा डॉट टू डू, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर कोई भी इंसान अगर एक टू डू में हेल्प पे क्लिक करेगा, लेट से यहाँ पर मैं एक बटन बनाता हूँ हेल्प नाम से, मैं एक काम करूँगा यहाँ पर एक बटन बनाऊँगा, गेट हेल्प लिखूँगा, गेट ए आई हेल्प, और मैं यहाँ पर लिखूँगा on click is equal to, on click is equal to, और गेट हेल्प गेट हेल्प नाम से एक फ़ंक्शन होगा, ठीक है? और यहाँ पर मैं एक एरो फ़ंक्शन बनाऊँगा क्योंकि मैं आर्ग्यूमेंट पास करना चाहता हूँ। और वो जो आर्ग्यूमेंट होगा वो क्या होगा? टू डू का डिस्क्रिप्शन होगा, ठीक है? मैं एक काम करता हूँ, फिर टू डू टाइटल यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है? हाँ टू डू टाइटल कर देता हूँ। I guess मैंने कुछ गड़बड़ करी है यहाँ पर। Okay I think we are good now तो मैंने यहाँ पर सिंपली क्या किया कि जो गेट हेल्प था उसके अंदर एक फेच रिक्वेस्ट मारी जो कि एक पोस्ट रिक्वेस्ट है और मैंने कहा कि टू डू को मैं भेजना चाहता हूँ और उसी के साथ साथ मैं रिस्पॉन्स लेकर आऊँगा यहाँ से। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर लिखा return new next response dot JSON choices. तो मैंने क्या किया कि इस फ़ंक्शन को इस्तेमाल करके चॉइसेस लेकर आया, मैंने इसको एक टू डू पास किया और यहाँ पर मैं डेटा डॉट टू डू करके इसको पास कर रहा हूँ क्योंकि मैं इसको एज अ टू डू लेकर आ रहा हूँ। अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि किस तरह से ये काम करेगा। तो मैं इसको रीलोड करूँगा जैसे ही your to dos में टू डूज़ आ गया। अब मैं जैसे ही गेट ए आई हेल्प पर क्लिक करूँगा, एक एरर मुझे आया, देखता हूँ क्या है। Unexpected end of JSON input, let's see what's wrong. तो समवेयर हमें कहीं ना कहीं एरर आया और यहाँ पर you didn't provide an API key. Okay, तो मुझे अपनी ओपन ए आई की ए पी आई की को प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, ओपन ए आई में जाऊँगा और ओपन ए आई में जाने के बाद लॉग इन करूँगा और लॉग इन में क्लिक करने के बाद मैं कंटिन्यू विद गूगल करूँगा एंड अपने ओपन ए आई अकाउंट में लॉग इन कर लूँगा ए पी आई कीज़ का इस्तेमाल करके। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा view A P I keys, create new secret और यहाँ पर मैं लिखूँगा हे, कुछ भी लिख सकते हो आप। कॉपी करूँगा अपनी ए, ओपन ए आई की ए पी आई की, जिसको मैं इस वीडियो के बाद डिलीट कर दूंगा। अ, अगर आपको लगता है कि ये काम नहीं कर रही है तो इसका मतलब ये है कि मैंने डिलीट कर दी। डेफिनेटली मैं डिलीट करूँगा यार इसको, ठीक है। तो कहाँ गया मेरा ओपन वाला, ये ये रही मेरी ए पी आई की। अब मैं रीस्टार्ट करूँगा सर्वर को and let's see what happens. Reload करूँगा इसको एंड रीलोड करने के बाद गेट ए आई हेल्प पर मैं क्लिक करूँगा, गेट ए आई हेल्प, और फिर से एरर आया यहाँ पर unexpected end of JSON input. Let's see what the problem, can't resolve encoding. Uh, okay, let's see कि क्या दिक्कत आ रही है यहाँ पर। सब कुछ ठीक ठीक चल रहा था लेकिन index zero, I am sorry but could you please provide more context और क्लियर। ओके, तो, uh, role assistant, what you need help with, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, कंटेंट को रिटर्न करना है, बट यहाँ पर ये क्या दिक्कत आ रही है, okay is not a constructor. तो मैंने Next रिस्पॉन्स, अ, में कुछ, ओके, तो न्यू नहीं करना मुझे, Next रिस्पॉन्स डॉट जेसन करना है सिंपली, और choices. Okay, now let's try. तो मैं काम करता हूँ, मैं लिखता हूँ write an essay on travel, ठीक है।
मैं इसको ऐड टू डू करता हूँ और इसको रीलोड करूँगा तो यहाँ पर मेरा टू डू आ जाएगा, ठीक है। अब मैं इसमें करूँगा गेट ए आई हेल्प, ठीक है। और जैसे मैं गेट ए आई हेल्प करूँगा कॉन्सोल में मुझे मिलना चाहिए ऑब्जेक्ट। तो आप देख सकते हो चॉइसेस में मुझे कुछ नहीं मिला। वाई, क्यों नहीं मिला मुझे चॉइसेस में कुछ भी? Write an essay on travel पे मैंने गेट ए आई हेल्प पर क्लिक किया, मैंने गेट ए आई हेल्प पर क्लिक किया क्या? Get A I help, okay, इस बार मुझे मिला चॉइसेस। चॉइसेस में कुछ भी नहीं है। Why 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 why? Okay, तो इस बार यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसने मुझे दे दिया है title the transformative power of travel, exploring the world of, ये काफ़ी बढ़िया। इस बार इसने मुझे काफ़ी बढ़िया चॉइसेस दी हैं, बट नॉट श्योर कि पहले इसने मुझे चॉइस क्यों नहीं दी। अ, देखता हूँ यार यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। अ, मैंने लिखा let choices is equal to main और ओके, तो यहाँ पर क्या है कि ये अवेट लगा हुआ है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर इसको एसिंक फंक्शन बनाना पड़ेगा और इसको मुझे अवेट करना पड़ेगा। And now things should work just fine, ठीक है। रीलोड करता हूँ इसको और डेफिनेटली यूआई को ठीक करूँगा अभी, आप मुझे थोड़ा टाइम देना, मैं यूआई को ठीक करूँगा। गेट ए आई हेल्प पर क्लिक किया मैंने और गेट ए आई हेल्प पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा मुझे चॉइसेस दिखना चाहिए था। ओके, अभी दिखेगा मुझे चॉइसेस। ओपन ए आई को शायद रिक्वेस्ट कही है, मैंने क्लिक भी किया है ए आई हेल्प पर कि नहीं, देखता हूँ। ओके, तो ये ओपन ए आई की जो ए पी आई की है वो थोड़ा टाइम ले रही है, ओपन ए आई की ए पी आई थोड़ा टाइम ले रही है, ठीक है। इसको थोड़ा टाइम हमें देना पड़ेगा और जैसे ये रिटर्न करेगी you should be able to see the results here. तो आप यहाँ पर देख सकते हो चॉइसेस में ए आर आर वन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि दो तीन काम करूँगा। मैं क्या करूँगा, choices zero dot message dot content को रिटर्न करूँगा। तो सबसे पहला काम मैं करूँगा चॉइसेस ज़ीरो, मैं यहाँ पर लिखूँगा चॉइसेस और यहाँ पर लिखूँगा choices zero dot message dot content, ठीक है। इसको मैं रिटर्न करूँगा और यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, डबल कोट लगा देता हूँ choices zero dot message dot content. और, और ये करने के बाद मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, यहाँ पर यूआई में वापस आता हूँ और मैं लिखूंगा यहाँ पर help from OpenAI will appear here, ठीक है। Help from OpenAI will appear here. और यहाँ पर मैं एक काम करूँगा, इसको कट करूँगा और यहाँ पर क्या करूँगा, लिख दूंगा हेल्प। अब आपको ये हेल्प क्या है, हेल्प एक स्टेट है, मैं हेल्प नाम की एक स्टेट बनाऊंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा use state snippet help set help is equal to एक स्ट्रिंग जो कि होगी help from OpenAI will appear here. और जैसे ही ओपन ए आई से मैं हेल्प मांगूंगा, गेट हेल्प करूंगा, मैं यहाँ पर सेट हेल्प कर दूंगा लोडिंग और इसके बाद मैं सेट हेल्प कर दूंगा रिस्पॉन्स, सेट हेल्प कर दूंगा क्या, रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट, और इसको भी टेक्स्ट करूंगा ऑब्वियसली, ठीक है।
अब देखता हूँ यहाँ पर क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे टू डूज सारे आ गए। गेट ए आई हेल्प पर क्लिक करूँगा। मैं काम करता हूँ यार, इसको ना गेट ए आई हेल्प का जो बटन है इसको ठीक ही कर लेता हूँ। और इसको ठीक करने के लिए मैं वही आऊँगा जहाँ से मैंने सब कुछ कॉपी किया था, टेल ब्लॉक्स डॉट सी सी से, ठीक है। और क्या करूँगा कि जो बटन है वो ये वाला बटन कॉपी कर लूँगा या ये वाला कर लेता हूँ कॉपी। इंस्पेक्ट किया, राइट क्लिक कॉपी एलिमेंट, और कहाँ गया हमारा गेट ए आई हेल्प, ये रहा हमारा गेट ए आई हेल्प। मतलब ये जो क्लासेस है बटन की यही देनी है बस मुझे। कंट्रोल एक्स और यहाँ पर class name is equal to ये किया, एंड अब ये बटन थोड़ा सा बेहतर दिखेगा। बढ़िया यार, मज़ा ही आ गया, ठीक है। गेट ए आई हेल्प, एक काम करता हूँ, ये जो सेंटर हो रखा है ना इसको ठीक करता हूँ, फ्लैक्स हटाता हूँ ऐसे, और टेक्स्ट एल जी, और इसमें टॉप बॉटम से पैडिंग दूंगा, मार्जिन दूंगा सॉरी। तो क्या करूँगा कि एम एक्स कर दूंगा फोर, पी वाई कर दूंगा three, P Y two already मिला हुआ है, sorry M Y. Let's see, yes it works. Get A I help loading, ठीक है। और इसके बाद जैसे ही ओपन ए आई से हमें रिस्पॉन्स मिलेगा, यहाँ पर वो रिस्पॉन्स फिल होकर आ जाएगा। और जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमको ओपन ए आई से हेल्प जो है वो देखने को मिल गई है। So this is how you add a to do and show all the to dos. अब इसका यूआई मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा बेटर किया जा सकता है, एंड डेफिनेटली हम चाहें तो इसके यूआई को बैठ के अभी आधे घंटे इंप्रूव कर सकते हैं, बट ये टास्क मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसको इंप्रूव करके यहाँ पर इस ऐप को और हेल्पफुल बनाया। आई होप कि आप लोगों को ये टू डू लिस्ट ऐप अच्छी लगी होगी। हमने ओपन ए आई का इंटीग्रेशन किया और काफ़ी चीज़ें सीखी। TiDB काफ़ी मज़ेदार डेटाबेस था और TiDB की एक सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बहुत ज़्यादा स्केलेबल है। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। आई होप कि आप इस ऐप को आगे लेकर जाएंगे। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.